के बारे में जैनकारी होती है दोस्तो ऐसा होता है कि जब भी आप work करते हो computer पे तो उस वक्त अगर आप keyword के shortcuts को ज़्यादा knowledge में रखते हैं तो आपका काप काफी हद तक आसान हो जाता है तो दोस्तो अगर अभी तक आप नहीं जानते हैं keyword shortcuts के बारे में तो देखते रहे हैं हमारा channel इसमें मैं बताने जा रहा हूँ different different keywords shortcuts के बारे में जिसका आप आम तोर पर यूज कर सबसे पहले हम बात करते हैं copy और paste की दोस्तो किसी भी line या पूरे text image या link को अगर आप copy करना चाहते हैं तो एक option होता है कि आप mouse से वहाँ पर select करें और copy करें और दोस्तो अगर shortcuts आपको पाता है तो control plus C आप use कर सकते हैं क्योंकि control plus C से copy होता है अगर आप किसी चीज को matter को वहाँ से हटा के दूसरे जगाव paste करना चाहते हैं ऐसे में दोस्तो आप cut कर सकते हैं cut करने के लिए दो तरीके एक आप mouse का इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरा control plus X अगर करते हैं तो वो जो content होगा वो cut हो जाएगा और आपके click board में available रहेगा जहां पे आप चाहें उसको paste कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद बात करते हैं paste करने की दोस्तों कोई भी image या तो आपने copy किया या paste किया तो ऐसे में जरूरत होती है कि हम इसको किसी जगह पे किसी particular location पे paste करें तो ऐसे में दोस्तों आप keyword shortcuts के रूप में control plus V का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि कोई चीज आपने कर दिया और आपको back जाना है ऐसे में दोस्तों control Z का इस्तेमाल जिसे undo करते हैं आप कर सकते हैं इसके बाद बात करते हैं delete की दोस्तों आम तोर पे क्या होता है कि किसी file को delete करने के लिए हम process करते हैं ऐसे में mouse के use करके हम delete को click करते हैं तो दोस्तों अगर shortcuts की बात करते हैं तो आपके keyboards पे delete का button होता है आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं और वो file direct delete हो जाएगा दोस्तों इसके बात बात करते हैं कि कोई भी file अगर आपने delete कर दिया तो वो file generally cycle bean में जाके place हो जाता है दोस्तों होता यह है कि जो भी content आपके पास रहता है वो content जब भी आप delete करते हो तो वो permanent delete नहीं होता है उस particular location से वो hide होता है और sim reference के साथ वो recycle bean में जाके मौजूद हो जाता है दोस्तों ऐसे में जरूरत होती है कि हम उस file को या उस data को अपने system से completely delete करें ऐसे में दोस्तों आप अगर delete के जगा पे shift plus delete का इस्तमाल करते हैं तो वो file जो होगा वो recycle bean में जाने से बजाए permanent delete हो जाएगा दोस्तों इसके बाद बाद करते हैं control plus shift की दोस्तों किसी selected item को shortcut बनने के लिए आप control plus shift का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों बहुत हद तक हमें जरूरत होती है किसी file को rename करने की तो ऐसे में दोस्तों आप क्या करते हो कि उस file पर click करके edit करते हो edit करने के बाद से आपके पास option आता है rename करने का दोस्तों ऐसे में अगर आप file select करके F2 button press करते हो तो भी आप file को rename कर सकते हो तो दोस्तों ये sort कर काफी हद तक आपके life में आपके काम को easy कर सकता है दोस्तों इसके बाद बाद करते हैं text को insert करने के लिए आपको right click करने हो किसी text को insert करने के लिए आपको position बनाने हो ऐसे में दोस्तों आप control के साथ arrow word का इस्तमाल कर सकते हैं, अगर आगे जाना है तो arrow back आना है, तो पीछे उपर जाना है, तो आप arrow और नीचे जाना है, तो down arrow का इस्तमाल आप कर सकते हैं, इससे आपको काफी हद तक फायदा मिलेगा line की change करने पर, पर दोस्तों दूसरा option यह होता है कि mouse से इध arrow और नीचे में थोड़ा सा time taken होता है, ऐसे में आप अगर keyword search course का इस्तमाल करते हैं, तो यह आपके लिए बहुत फायदा होने वाला है, दोस्तों अगर किसी line को किसी text को highlight करना है, ऐसे में आप control plus shift का इस्तमाल कर सकते हैं, जिससे कोई भी data जो होगा वो selected रहेगा, shift का इस् link को select करते हो, और इसके साथ आप चाहते हो कि 2-3 link और selected रहें, तो ऐसे में आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, दोस्तों इसके बाद बात करते हैं, control A की, दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि पूरे screen के data को आपको select करना होता है, ऐसे में अगर control plus A करते हैं, तो उस control के अंदर ज कुछ सर्च करना हो, तो ऐसे में अगर आप F3 का इस्तमाल करते हैं, तो इससे आपको फादा मिलेगा, दोस्तों selected item के अगर properties देखना है, तो ऐसे में आप property पर click करके mouse से property पर click करने जाने से बेटर ये होगा, कि alt plus enter करें, और इससे आप उसको देख पाएंगे, दोस्तों कि यसी active window में shortcuts menu open करने के लिए आप alt plus space bar का इस्तमाल कर सकते हैं, जैसे कि वो open हो जाएगा, दोस्तों इसके बाद बात करते हैं, प्रोग्राम में active document को बंद करने के लिए, दोस्तों अगेन आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, control plus F4 का, बहुत सी windows में से किसी एक windows में आपको working करन हैं, तो ऐसे में tap shifting की जरूरत होती है, और tap shifting के लिए आप cult plus tab का इस्तमाल कर सकते हैं, दोस्तों प्रोग्राम जैसे ही, जैसे जैसे open हुए, उनको एक serial में लगाने के लिए, आप alt plus space का इस्तमाल कर सकते हैं, इससे आपको काफी हथ तक फायदा मिलने वाला है, दोस्तों अ दोस्तों इसके बाद बात करते हैं, computer, my computer और windows explorer में address display करने के लिए करने में, अगर आप F4 का इस्तमाल करते हैं, तो यह आपके लिए easy होगा, दोस्तों अगर right click menu खोल जाता है, अगर आपको right click menu खोलना होता है, ऐसा में shift F10 का इस्तमाल कर सकते हैं, दोस्तों active window में active menu को open कर करने के लिए आप alt plus space bar का इस्तमाल कर सकते हैं, start menu के use करने के लिए alt plus space bar का इस्तमाल कर सकते हैं, दोस्तों अगर display करना है आपको corresponding menu को, ऐसे में आप alt plus underline later in a menu name का इस्तमाल कर सकते हैं, दोस्तों underline later in a command name on an open menu, carry out the corresponding command के लिए आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो active window में menu bar को active करने के लिए F10 का इस्तिमाल करेंगे तो आपको फायदा होगा दोस्तो open menu में next right और sub menu के options पे जाने के लिए आप right click right arrow का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके साथ ही आप left arrow का भी इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो अगर किसी आपको विंडूज को phase करना है ऐसे में आप F5 का इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आप developer है और आपको build करना होता है किसी application को ऐसे में भी आप F5 का इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तो अगर active window में एक step back जाना है तो उसके लिए या backspace का इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ ही current task को को अगर cancel करना है तो आप escape का इस्तेमाल ESC का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों अगर आप interest रखते हो और भी चीजों को देखने के लिए तो हम आगे बात करने वाले हैं इसके बारे में dynamics box keywords के बारे में, इसके बार natural keyword shortcuts के यृट करने, accessibility keywords shortcuts यृट łट करने तो दोस्तों ये वीडियो हम next to next publish करेंगे और आप अगर इसमें interest रखते हैं तो आप हमारे channel को like, share और subscribe करें जिससे कि आप जब भी हमारा video upload होगा उसका notification आपके email box में मिल जाएगा So thank you very much for watching this